Hello दोस्तों, 6 फरवरी को Huawei ने एक और नया मिड रेंज स्मार्टफोन अनाउंस कर दिया है। फोन है Y7p। क्या स्पेसिफिकेशन होंगे, क्या खास होगा और क्या प्राइस रेंज रहेगी, बताएंगे इस वीडियो में, बात करेंगे उसके बारे में। तो देखते रहिए वीडियो आज तक। मैं हूं अशफाक और आप देखना शुरू कर चुके हैं the technical charger. तो जैसा कि आज की वीडियो में मैंने बताया कि Huawei ने एक नया मिड रेंज फोन अचानक से कर दिया है अनाउंस और फोन का मॉडल है Y7p। Globally अपनी वेबसाइट पर इसके बारे में स्पेसिफिकेशन भी Huawei ने डाल दिए हैं। इसमें आपको 6.39 इंच की फुल HD IPS LCD display मिलने वाली है विद टच स्क्रीन। साथ में इसमें होगा पंच होल, जहां पर मिलेगा आपको अपना सेल्फी कैमरा। इतना ही नहीं, इस डिस्प्ले में 17.4 मिलियन कलर आपको मिलेंगे। साथ में अगर हम कैमरे की बात करें तो इसमें आपको वर्टिकली अलाइन किए हुए बैक साइड पर रियर कैमरा सेटअप मिलेगा, ट्रिपल कैमरा, जिसमें कि आपको 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलने वाला है, जबकि दूसरा 8 मेगापिक्सल का आपका वाइड एंगल कैमरा सेंसर होगा और जबकि 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा होगा। सेल्फी कैमरे की अगर वहीं पर बात करें तो 8 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा मिलेगा, जो कि डिस्प्ले के पंच होल के बीच में आपको मिलने वाला है। बैक साइड में कैमरे के साथ में आपको LED flash भी मिलेगा और वहीं पर होगा बीच में आपका माउंट किया हुआ फिंगरप्रिंट सेंसर, यानी कि आपको पीछे के साइड में मिलने वाला है इस फोन में फिंगरप्रिंट सेंसर। फोन के अगर हार्डवेयर की बात करें तो डिस्प्ले के अलावा इसमें प्लास्टिक का फ्रेम और प्लास्टिक की बॉडी आपको मिलेगी, जिस पर कि दो कलर शेड आपको इस फोन में मिल जाएंगे। एक होगा ऑरोरा ब्लू और दूसरा होगा मिडनाइट ब्लैक। वैसे अगर इसको थोड़ा सा कहीं पर फ्रेम को भी अगर मेटल में बनाया जाता तो शायद फोन ज्यादा ड्यूरेबल हो पाता था, लेकिन फिर भी जो कंपनी ने दिया है। बाकी अगर हम उसकी बात करें तो आपको hybrid dual nano SIM card slot भी इसमें मिल रहा है। अगर प्रोसेसर की बात करें तो उसमें ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको मिलेगा, जो कि किरीन हाई सिलिकॉन 710F है, 12 nm manufacturing process पे बना हुआ। अगर एंड्रॉइड की बात करें तो 9 पाई आपको मिलने वाला है और EMUI 9.1 मिल जाएगा। वैसे अगर सिक्योरिटी अपडेट की बात करें तो फोन अभी अनाउंस हुआ है तो मेरे ख्याल से आपको जनवरी का अपडेट इसमें मिल जाना चाहिए सिक्योरिटी का, लेकिन बाकी देखते हैं कि फोन के साथ में कौन सा सिक्योरिटी पैच आता है और उसको अपडेट करने के लिए आपको मौका मिलता है नहीं। लेकिन एक कमी चीज इसमें सॉफ्टवेयर में आपको सबसे ज्यादा खलेगी, वो है Google Play का ना होना। कंपनी ने पहले ही अनाउंस कर दिया है कि इसमें Google Play की बजाय आपको Huawei का प्रीलोडेड गैलरी ऐप गैलरी मिलेगा। तो मतलब यहां पर ये गूगल की जो रिस्ट्रिक्शन चल रहे हैं ना यूएस बैन की वजह से, तो उसका असर इस फोन पर आपको देखने को मिलेगा। अगर रैम की बात करें तो इसमें आपको 4 GB की रैम मिल जाएगी और 64 GB का इंटरनल स्टोरेज, जिसको कि आप जो नैनो हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल रहा है उसमें एक सिम के साथ में अगर आप चाहें तो 512 GB का SD card use कर सकते हैं। अब आगे बात कर लेते हैं कैमरे की वीडियो परफॉर्मेंस में। तो आपका जो रियर कैमरा होगा, अगर उससे आप वीडियो बनाते हैं तो आप इसमें 1080 पिक्सल की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जो कि 30 फ्रेम पर सेकंड पे होगी। साथ में अगर आप फोटोग्राफी की बात करें तो पैनोरामा व्यू भी आपको इसमें मिल जाएगा। इसके साथ ही अगर हम फ्रंट कैमरे की बात करें, अगर वहां से आप वीडियो बनाते हैं फ्रंट कैमरे से 8 मेगापिक्सल वाले से, तब भी आपको 1080 पिक्सल की वीडियो जो कि 30 फ्रेम पर सेकंड से रिकॉर्ड कर सकते हैं। साथ में अगर बैटरी परफॉर्मेंस की बात करें, क्योंकि 710 और ये सारी चीजें जो प्रोसेसर है वो डिपेंड करता है आपकी बैटरी कौन सी आपने यूज की है, तो 4000 mAh की इसमें बैटरी मिलने वाली है, जिसमें कि आपको 5 वोल्ट 2 एम्पियर की चार्जिंग सपोर्ट मिलेगा। और इन सब डिटेल्स के बाद में अगर हम इस फोन के वेट की बात करें तो 176 ग्राम का फोन है, यानी कि हाथ में आपको लाइट वेट महसूस होगा, वरना अमूमन 200 ग्राम 210 ग्राम के आसपास में अब फोन आ रहे हैं। लेकिन ये मिड रेंज फोन है, इसमें बहुत ज्यादा कुछ ऐसा है नहीं कि हैवी आपको ज्यादा वजन हो, लेकिन फिर भी एवरेज हम इस फोन के वजन को कह सकते हैं 176 ग्राम। अब लास्ट में आती है प्राइस रेंज की बात, क्योंकि ये मिड रेंज फोन है Huawei का, तो I think मेरे ख्याल से इसका 11, 10.5 से 11.5 के आसपास में प्राइस होना चाहिए। देखते हैं कि कंपनी इसको जब लॉन्च करती है और मार्केट में आता है फोन तो क्या प्राइस रेंज रखती है इसकी, या प्री बुकिंग में जब भी Huawei रखती है। तो ये सारी डिटेल्स जो Huawei ने अभी तक स्पेसिफिकेशन इसके बताए हैं, जो हम लोगों को पता चले हैं, तो वो आपके सामने रख दिए मैंने Y7p को लेके। तो ये थी वीडियो Y7p के बारे में, कैसी लगी मेरे को बताना बिल्कुल भूलिएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, इनवाइट कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और जाते जाते कर लीजिए चैनल सब्सक्राइब वगैरह भी नहीं किया और घंटी बटन जरूर दबा दीजिए ताकि अगले आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक अपना ख्याल रखिए, जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। हिंदुस्तान जिंदाबाद।